तेले अली लिल्लाह करो दुखियाप करम लिल्लाह करो एक पत्रकार, एक होनिहार पत्रकार, अब्दुल्जबार साथ करना होगी, ब्रयाजमान है, इंशालला मैं उनके हवाले से पहुंचूंगा, मगर आप निजाद बनाईए कि हम भी तयार हो जाएं, आप हमें तयार करने के लायक बना दीजिए, इंशालला हम शुरू होने की परियास करूंगा कि हम कितना जल्द शुरू हो जाएं, भाई साथ, असलाम अलेकों, आओ ना बागु बढ़ जाओ, यार देखिए, आजाओ यार, बहुत होची यार लड़का है, देखिए, लग रही है, गेदा का फूल कुछी लोग देख रहे हैं, देखना भी मेरे दो असन है आपका, अच्छा लग रहा है, तो बोलियों सुखान भाई, और जी लगा करके बोलियों सुखान भाई, दाता अली का नाम है, अखमद हुशेंञ फरीदी, ये तो सरकार हैं, और मेरा नम आजम रजा-फरीदी है, माशाञला, दाता का नाम लेते ही इनाम आ गया, और मैं खुश असलिये हूँ कि मेरा काम हो गया है। तो मैं बुज़र्गों की किलाम से शुरू होने की कोशिश कर रहा हूँ अब देखता यह हूँ कि आप अपनी महबतों की वरसाथ और अकीदतों का सपोर्ट कहां तक करते हैं। हमें नोट नहीं हमें आपकी होट की जरूरत है। आपकी जजबे की और इश्क की जरूरत है। मेरे दोस्तों आप अपना इश्क बेदार करेंगे तो इंशालला हम को सुनाने की परियास करेंगे मेरे दोस्तों। मैं कलाम रजा से शुरू होने की कोशिश कर रहा हूँ बड़ी तेजी के साथ के सुरह ला उकसमों में तस्किरा है नूर का सुरह ला उकसमों में तस्किरा है नूर का जिस जगा वो पाओं रखते है वो तुकडा नूर का शहर तैबा की गली का जर्रा जर्रा नूर का, सुबह तैबा में हुई, बढ़ता है बारा नूर का, सदका लेने नूर का, आया है तारा नूर का। पुर्सिया होता जमाज मुस्कुराते महद में, उनके सोने पर भी जल्वे जाख जाते महद में, चांड जुक जाता जिद्वर, उन्गलीव उठाते महद में, अरे क्या ही चलता था एशारो पर खिलाųना नूर का, और नूर मुस्लिम रहनुमा, अक्बर सदूला नूर का, नूर कासिब नूर आबिद जाने जहरा नूर का अस घरेनो खेज ओबे मिस्ल तुकडा नूर का तेरी नसले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का तू है अईने नूर तेरा सब घराना नूर का माशालला देखिए भई या रहे हैं दुछार आदमी और आ जाते तो काम बनी जाता मुईन दीन भाई देखिए कि अभी मैं शुरू हो रहा हूँ कि आपके दर्मियान बादशाह तरन्नू शाहकार तरन्नू मजार शुर सुखर का वो शहजादा एक अच्छूता अंदाज र जल्वाबार हैं और नकीवे सदा वाहर यरे बुर्जे निकाबत शाहकार निकाबत अज्छरत रुस्तम रुस्तम काद्री साथ तुमला मजफर पूर वो भी जल्वाबार हैं मेरे दोस्त नदीब वसे इन लोगों का सहारा ले करके और उजे जिन्हों ने इत्तला दी काइदे मिल्लत नबाजे कोम मिल्लत हाफिज वकारी असलत अधा साथ कि बला वो भी अपने फिल्डिक को समाँ ले बड़ी तैजी के साथ यह शेयर दे रहा हूँ चुके एक दो रोज के बाद मेरे दोस्तों शबे मिरास का मुका आने वाला है किसी शायद ने कहा है कि अवतारों में सबसु उत्तम सिंगासन है आपका अब्दुल जबार साथ यह शेयर जरूर अपने लाइफ पे चलाईएगा उतारों में सबस उत्तम सिंगासन है आपका हर उम्मती के हिर्दे पे शासन है आपका उतारों में सबस उत्तम सिंगासन है आपका हर उम्मती के हिर्दे पे शासन है आपका और उम्मत गुनाहेगार है उम्मत को बख्ष दे परवर्दिगारे आलम से इवेदन है आपका परवर्दिगारे आलम से माशाला, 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 देखिए, ऐसा जियाली उन्दिगारे आपका, हर उम्मती के हिर्दे पे, शासन है आपका, उम्मत गुनाहे गारे, उम्मत को बख्ष दे, परवर्दिगारे आलम से इवेदन है आपका, और आकाश, आकाश, आकाश सज रहा है, बड़ी धूम धाम से, सुन्दर स्वागतम अभी नंदन है आपका, मेरे दोस्तों बड़ी तेजी के साथ आपने सुन लिया, मैं अब शुरू होने की कोशिश कर रहा हूँ, अपनी अबाण मिटे मधारा, तब सुन्दी सब्दा सु गुसाई, सुसा जगद्या सरसर नाही, विन चार विचार हनीसा, वजो ना मर मिटे कलीसा, तब हर्मान न माने कोई, बिन गुर्दो जग्यान नहोई, तब हुए संग लग उतार, मेहधी कहे सकल संसार, ताबू साबू जागू से सुन्दी रम होई, रिबीना मुहम्मादी पारी नहोई, क्रिशा तर्या तंपनी तंबुलू तंस्वानम सग्दि मिलाईला, हैने पापमिलानमा प्रंपतम जनंबे, कुड़ विराजे ओ, जपे नाम मुहम्मदम, और जी लगा करके नभी की महबब में बोलिया सुमान अल्ला, यहाँ प्रंस्वात कुछ नराकू, बेद ब्रान ससर भागू, तेशर भरनता सुहाए, सोती अलगा सुनो खगुराए, तब तक मीटी कोया, बिना महामदी पार नहोई, और जी लगा करके नभी की महबब में बोलिया सुमान अल्ला, और जी लगा करके बोलिया सुमान अल्ला, और ये महला भी बोलिया सुमान अल्ला, पीछे वाले लोग भी इस चल्से के अंदर वाइठे हुए हैं नहीं तो आज हमारी वूफ्लाच की यहालत थे मजहाभी जलसें कोई बैठना नहीं काथा मजहाभी अश्टेज के जाना नहीं चांथा ए्लमा के पास व्यास दियना नहीं चांथा खानकाहों में पीराने उज्जाम के पास बैठना नहीं चांती हमारी इसकी वज़ा कभी आपने सर्वे किया है इसलिए मेरे दोस्तों हमारी ओल्मा के पास मजभवी जन्सों में, मिलाद में, मदर्से के अंदर, मस्जिदों के अंदर बैठना कवारा नहीं करती है इसकी वज़ा सिर्फ और पास्वर्सीप यह है मेरे दोस्तों के हमारे इसलाम पे कुछ नहीं लगा है हमारी खून के खुड़़निया इसलाम के लिए नहीं बही है हमारे आउलाद की गरदने इसलाम के लिए नहीं कटी है अगर मेरा भी बेटा इसलाम के लिए कटा होता हमारी भी करतने इसलाम के लिए कटी होती हमारी भी दौलते इसलाम के लिए लूटी होती हमारी भी समिन इसलाम के लिए बरबाद हुई होती तो हमने इसलाम की कदर और कीवत को सबस्ता, इसलाम की अहमियत और उसके कदर और मंजलत को सबस्ते, इसलिए मेरे दोस्तों हमारा ना इसलाम के कुछ लगा है, ना इसलाम के कुछ खर्च हुआ है, इसलिए हमने इसलाम की कदर और कीवत को नहीं समझा है, मजभावी जलसों म जिसका अठारा साल काल करिया जमाँ बेटा, खाको खुन में तलबता रहा, वो हुसाइन जान के दे कि सलाम कितना तीमती है, जिसकी बेटी सकीना के कानों के नीचे थप्पर बजाए गए हो, वो हुसाइन जान के थे, कि सलाम कितना कदर और तीमत वाला है, इसलाम कितना अहन आधियत वाला है मेरे दोस्तो, मैगर आ जाए के करणे नबी, जमाने मुस्तफा को उठाए के, अभी पेगंबर भी सलाम एलाए नबूत नहीं किया है, अभी पेगंबर ने इजहार नबूत नहीं किया है, उससे पहले पेगंबर ने अपनी सबसे बड़ी बेड़ी, जैसे आपकी ये आवास आपकी बेटी सेरब ने सुनी तो कहा आमनना सदकना की सदाए बलंड की तो आपके ससुर यानिके खुसर ने कहा ए मेरी बहु अपने बाबा का कर्मा पढ़ना बंद कर दो आओ ना तो उस्सा की अबादते किया करो आओ माबुदाने बातिल के आगे स करस्ते किया करो मेरी जैनब करमा शाही है रिख तूर ने करे हैं किया आपकी आपके सासी प्र्चार कर मेरी तो क्यों करोमेकर जैनब करमा पढ़ना बंद कर दो आओ ना तो उससा कि एबादत करो मैं गुदाने बादिके आगे सज्दे किया करो मैं गर Zaynab बाबा का किलमा पढ़ने लगी था पर मुसिबतें टूथ परी है बात बात पर Zaynab को गालिया दी जाने लगी है बात बात पर नबी की बेटी को मारा जाने लगा है जैनब बयाहार करती है कि बात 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 लो मेरे फीक में थपड़े बजा दिया करते थे जब सुल्म स्थर से उपर बढ़ गया तो नभी की बेटी एक राथ अपने देवर से कहा चुके देवर जरा सा रहम दिल था कहा ए मेरे देवर मुझ पर रहम करो अब मुझकों मक्का से मेरे बाबा के मदीना भेज़ दो जैनब को भेजने की तैयारी कर दी गई है जैनब का देवर एक काफले बालो से बात कर ली एक काफले बालो तुम मक्का से मदीना जा रहे हो हाँ जा आ तो रहा हो ये किराया ले लो मेरे घरगर एक औरत है जो नभी की बैटी है मदीने पहुचा दो, हम पहुचा दो, सुभा का सवेरा आया है तारीख के मताबिख, आपका देवर आपको लेकर के काफले बालों के हावाले कर दिया है, सवारों नभी की बैटी को उटके पीट वे बाइठा के, मक्गा से मदीन लेकर के चल पड़े हैं, सुबा का सवेरा नमदार हुआ है, आत्माने दुनिया का सूरत, पूरी समी को रोशनी पिखे रहा था, ऐसे बाहूल में आपके ससुर और शोहर ने देखा, कि जैनब घर के अंदर नहीं है, हैरान हुए, तलाश और जुस्तुजू करना शुरू कर जैनब को जब नहीं पाया गया, तो जैने सवाल किया लगता है, जैनब मका से मदीना निकल पड़ी है, चंद बंदमाशों को, चंद शरीलों को घोडों के पीट पे पिट आ करके, जैनब को पकड़ने के लिए दोड़ा दिया गया है, घोड़ सवार तोड़ने लगे है, जैनब ने कहा ये लोगो, अब लगता है कोई पकड़ने के लिए मका से आ रहा है, जल्दी करो काफ ले बालो, और मुझे ले करके जल्दी चलते रहो, मगर अगर सवार कहा जा सकते थे, घोड़ सवारों ने चारों तरफ से नबी की पेटी जैनब को घेर लिया, और घेरन पेगर पड़ी है, घोड़ सवारों ने नबी की पेटी जैनब को घसेट करके मका लाया है, आपको उसी बीमारी में छोड़ दिया गया है, जब जैनब बीमारी में कराहती तरपती, तो मरीद हकीमों ने, डॉक्टरों ने कहा, लगता है जैनब मर जाए किसी बीमारी में, तो घरवालों को फिकर हुई, अगर जैनब इसी मर्ज में मर गई, तो खांदाने कुरैस की कहीं खेरत जाग उठी, तो मेरी इट से इट बजा देंगे, एक राख चिपके से नभी की बेटी जैनब को मक्का से मदीना भेज़ें की तैयारिया कर दी गई है, जैनब जब मक्का से सफर की है, तो कासिदा करके खबर करता है, एक पेगमबर आपकी बेटी जैनब आ रही है, इस मर्ज मर्ज को, इस बीमारी को ले करके आ रही है, पेगमबर तडप उठे हैं मेरे दोस्तों, पेगमबर काप उठे थे, और आगए चंचलाती ही धूब में सरहद मदीना के करी, और तिक-ठी की बात करके अपनी बेटी को देखा करते थे, कई दिनों के बाहाद जैनब सरहद मदीना पे पहुची है, तो पेगमबर इसलाम को देखी कि अपने अनुआई यो अपने सहाबा के साथ, अमबर इसलाम सरहद पे खड़े है, नबी की बेटी जैनब उठी पीड से उतरी है, और बाबा के नजरों के सामने आके खड़ी हो गई, और जैनब टिक-ठी की बात करके अपने बाबा को देख रही थी, और जब सब्रत के पैमाने तूहुट वड़े, तो जैनब अपने बाबा को दोनों हादों से चिमट ली, और कह रही थी, बाबा, मदीना आए, के लोगों ने मुझे लवारिस समझ वैठा था, बाबा, आपका मका से मदीना चले आए, कई कई रोस तकाद की जैनब को खाना ना दिया गया, बाबा देखो ना त्यरी पेटी के पेट में, जखम लगे है, तीर लग गए है, पेखंबर को रोरों जैनब अप और नबी मुझें के दाड़ी तर होते चले गए, नबी अपने हुझरे में अपनी पेटी जैनब को ले गए, और ले जाने के बाहत इलाज शुरू कर दिया गया, मैगर मर्ज तो लाए लाज जो चुटा था, मर्ज का हाठी को ने माला था, आखिरकार जैनब उसी भीमारी पेटी में इंतकाल कर गई, पेगंबर इसलाम अपनी पेटी को कबर के हवाले किये, और मिती ढाल करके पेगंबर दोनु हाथो को पहलाया, अकाए मेरे परवर्देगार, यह वो मेरी पेटी जैनब है, जो इसलाम के खातिर तिहीर खाके कबर की मन्जिल में गई है, परवर परवर्देगार, यह वो मेरी पेटी जैनब है, जो भूको का सामना करके कबर की मन्जिल में गई है, परवर्देगार, यह वो मेरी पेटी जैनब है, जो बड़ी मसीवतों का सामना करके कबर की मन्जिल में गई है, परवर्देगार, मेरी बेटी जैनब कब जननत में कितन कि अप्जा मकाम होगा, कितना बुलंद मकाम होगा, अभी मुस्तफा दौधा ही कर रहे देते, क्या आगए ताइरे सिद्रा, आगए बुल्बुले सिद्रा, आगए मकीने सिद्रा, आगए जिबरीने अमीर, आगए फरिष्टों के सर्दार, कहा महभूद, आप उदास मत पेटी आपकी है, मर्जी खोदा की है, बेटी आपकी है, चन्त खोदा की है, चन्त में उज़ा मकाम देना, ये रबकार काम है, अब पूछिया जैनाब से जैनाब तुने तीर क्यों काई तो जैनाब तु इतना प्रूसिक इसलाम के खातिर रही है ए जैनाब तु भूखे क्यों रही है तु इतना प्रूसिक इसलाम के खातिर रही है उए जैनब तू इतनी प्यास के सितनत में तड़ती क्यों जैनब की अवाजों कि सिर्फ उसिक्षिक इसलाम के खातिर तो जिसकी पेटी के पेट में तीर भाने गए हो वो पेखंबर जानते थे जिसलाम कितना कीमती और और उन्जिन दौला है जिसकी बेटी शहीद कर दी गई हो, वो पेखंबर जानता इसलाम कितना कीमती है, ना मेरा इसलाम पे खुन की कुर्बानी मैंने दी है, ना अलाग की कुर्बानी दी है, ना दौलत की कुर्बानी दी है, इसलिए हम ने इसलाम की ख़डर कीमत को नहीं समझाए, मेरा भी बेट इसलाम के लिए कटा होता, मेरी भी बेटी इसलाम के लिए तर्पी होती, मेरी भी दौलत इसलाम के लिए कुर्बान हुई होती, तो हम इसलाम की खदर केमत को जानते, इसलाम की वैलू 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 को ज प्रादरे वतन आपने आपने में सुनाओंगा अभी बेद में पढ़ंगा भाड़ाये मताद आप लूँ कुम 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 जनमी अस्रानम पड़ितं बाूरानम श्वा दो दर्यायारी के गन्या और यम्ला का जमिलन होता है तो बीच में एक रास्ता पैदा होता है जस रास्ते का नाम है वहतरनी वहतरनी रास्ते का सीदा तौलुकम् से स्वर्क से जन्नакс तो इसका खुलाता यह हुआ का जो इसमें घोता लगा लिया असनां कर लिया डूमकी लगा लिया ओ ओ स्वर्की हो गया मैंने क्या बेदोब्यास जी क्या आद्मी असनान करने से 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 बेदोब्यास जी क्या आद् इसका खुलासा करके बताईए इसका खंडर करके बताईए इसका उधारन करके बताईए तो कहने लगे लाई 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 कोई भी सिचित पंडित यानी पंडित पलहालिका पंडित तालिब याफता पंडित मेरे दोस्तों जब वो मरने लगते हैं तो अपने बेटे को बोलाते हैं और बोला के कहते हैं एे मेरे बेटे सुनो सुनो मरने से पहले तुम अनका ही जरूर पढ़ लेना ब्रहमा सुत्र ज आइन नाइन अपन लोगे कि पाप हरन हो जाएगा पाप मिठ जाएगा पाप दिले तो हो जाएगा पाप जानते हैं आप लो जो नहां या न भाई वह ताज को सबसान नहां जानेगा तो कों जाने का कईएगा जूम्ह करो जारे, समाज कि नौ जुम्ह पढ़े कर के निकलता है वह पिजानता है जूम्ह में इतने मेंधार की आजान हो गई कि अलोग एक भरमाव एक भड हुआ भरमाव हुआ भरमाव रुस्ताब भाई साथ चलिये नमाज बढ़िये ताज का नुझान का खज़रो चाहिए पढ़िये कहें चांचाप बदो चब वज़ु कर चला सरकी नमाज पक पक अस्तु को नहीं जानेंगे चल बाजÕ कर चला सर्की नहांजबो bot तेका है तभ याभ याभ नहीं समझ पाए इमान ने कम पूरा महला समझ पाइए चल बाज़ परेंगे से आईसने श्रकून में जाके कहता है अमदूंसाब करें अधर। अधर। अल्ला खेयर करें नभीर शाहत फरमाते हैं अत-धारत निस्फ रिमान पाकी जो है आइदा उमान है मुसलमानों को हमेशे पाक रहना चाहिए क्या राना चाहिए क्या रहाना चाहिए बाई चच्चा क्या रहाना चाहिए पाक रहाना चाहिए पवित रहना चाहिए मगर आज का नोजवान अब दुल्यबार साब इसा पहनता है के पत्ते नहीं चलता के सिल्वा के पहिनों है या पहन के सिवाया है इतना फिटिंग पहनता है अरोट के किनारे ख़ला हो जाएगा मारेगा चेन गास दमकल चालू अभिमाबी सावावे मुईलुदीन सावावे रुस्तम कादरी सावावे कोई सावावे कोई परक पढ़ने को नहीं है मेरे दोस्तों हसके मेरे चुमले को मट डालिए अरे जिन्दगी की कोई गारंटी नहीं है जिन्दगी का कोई ठेकाना नहीं है अरे रब उन्हें जब तक जिसमें के अंदर चांदी है तो ये एरादा कर लीजिए कि मेरा बदन ना पाक न रहे मेरा बदन पाक रहे ये ना रहे इत्बी आरे आरे इसालत खुमा इक्राफ नारे इसालत देखिए हमारी इसमात के पहतरीन खतिबे फार्दिल अजीज़ीब खतिबे बाकाल खतिबे हिशिरी मताल हज़रत अल्लामा औमौलाना अज्मतु लौ्लाँाध गादरी नेपार हज़रत जल्वावार हो गए और बादु शाहि तरनन्म एक एक अपनी आवाज की पहचान रखने वाली शिक्षियत शाद्व जफरत पूरी साथ के बिला हो भी जल्वाबार हो गए और दिगर हो अर्माई कराम और श्योरा एजाम भी जल्वाबार हो गए यके बादी के सारे लोगों से आप सुनेंगे और सब लोग आप की इतना सनाएंगे के आप मस्त हो जाएंगे बोलिए ना बोलिए मस्त हो जाएंगे और नभी के इश्क में मस्त होना ये कोई बुरी बात नहीं है अरे जो इश्क नभी में मस्त हुआ क्या बात मस्ताने की जो इश्क नभी नमस्त हो जाता है कभी उसका इश्क बुढ़ा नहीं होता है उसका इश्क कभी जोर से जोर से इश्क कभी बुढ़ा नहीं होता है जजबा कभी बुढ़ा नहीं होता है आप इश्क रसूल में इतना पक जाईए कि आपका इश्क हमेसा जान रहे जोर से जोर से जोर से जी लगा करके इश्क कभी बुढ़ा नहीं होता रे जंगे बदर कंदर दीन सतेरा जाने सारे हुसाइन इश्के मुस्तफा में पड़ करके उतरे तो बाई सजार यजीदियों को सलेंडर बोलना पड़ा और जब इश्के मुस्तफा की घूटी भी करके बरैली के ताज दाल बरैली की धर्ती से अपने कमल कलम को संभालता है तो पूरी तुनियाए हो आपके अपके अंदर जल्जला बर्पा हो जाए इसलिए कभी इश्क इश्क कभी बुरानी ओता है ताक करके मेरे दोस्तों सारे लोगों की शाई ली तकरीर आप सुन सके तम क्या कह रहे थे खतम कर दे खतम कर दे भाई एवाई लो कब बोले लाले हमको समझ में नहीं खतम कर दियाद आये या रसूल आये तक्रीर ना पैरी सालन। आला इलाह इलाल्ला, फद खलल जन्द, जिस शक्त में ला इलाह इलाल्ला पढ़ लिया, पस वो जन्नत में दाखिल किया जाएगा, जन्नत में भेड़, मेरे दोस्तों, मैंने कहा बेद व्याद जी और खुलासा करके बताएगे, और इसका घंडर करके बताएगे, और इसको मैंने काबे दूब आज ये काए तो कहने लगे लहालम से होता है ला इलहा इल्लाह और महामम से होता है मुहम्मद अर्रसूलूलाह जिसने भी इस कलमे तयवा को पढ़ करके अपने हिर्दे की सफाई कर लिया है जिसने भी समंत्र को पढ़ करके अपने सीने को पाग कर लिया है तब उसके सीने में कीना नहीं रहेगा रहेगा तब पेखंबर का मदीना रहेगा क्या रहेगा जोर से जोर से क्या रहेगा जब ये कलमे पाग सीने में आ जाएगा तो सीने को पाग कर देगा हिर्दे को साफ कर देगा पिर इस सेहर्दे के अंदर इस सीना के अंदर कीना नहीं नभी का मदी मदीना रहेगा तो मेरे दोस्तों ये कलमे ये तयवा चलते फिरते उटते सोते जाते पढ़ते रहना चाहिए कि नहीं जोर्च बोलिये ना पढ़ते रहना चाहिए तो बलन धुआ से पढ़िए ला इलाह और जी लगा करके ला इलाह इलाह इल्ला मुहम्मदुर्सूल्ला जब ये मंतर सीने में आ जाएगा तो हिर्दे को साफ कर देगा सीने को पाग कर देगा फिर सिना में कीना नहीं मेरे दोस्त और आ जाएगा तुमिकम ब्रोरियम तुमिकम श्रोरियम तुमिकम जगत कार रंभी श्रुपम ओ बीश्व्यापी है संसार मैं है दुनिया का रचना करने वाला है, दुनिया का रचना करने वाला है, कौन करने वाला है, या को जगत का गुर्व एक है, जगत का संचालक एक है, जगत का रचना एक है, दुनिया बनाने वाला है, जगत का रचना करने वाला है, जगत का रचना करने वाला है, जगत का रचना क आस्मा का सामे आना लगाने वाला रभो एक है ये तो बेदों में बताया जा रहा है कि पूरी बेदों में बताया जा रहा है गर उठाइए आकाश के पुस्तक, आकाश के गरंद कुराण फ kon्राम किन पुझिए एक कुरान तू बता के मेरा खोड़ा कितना है बेद तो कह रहा है के पूरी दुनिया के रचना करने बाला तो जो रचाईता एक है ओ माली के एक है ओ परवर्दिगार एक है एक आशके पुष्टा कुरान तू बता के मेरा खोड़ा कितना है तो कुरान आवास दे रहा है खुलू हुव अल्लाव वहद अल्लाव है एक है बोलिए न जूर से अल्लाव अल्लाव और जी लगा करके अल्लाव एक है अगर मेरे दोस्तों यह तो धरम में भी कहा गया यह को जग दी इस वरा नकले कुफ्र बाशन मेरे दोस्तों पूरी दुनिया कर्थ न करने वाला वह रचके तया एक है ओओ परवर्दिगार आउलम एक है मेरे दोस्तों और हमारी किताब कलाम उल्ल्लाव कह रही है मेरे दोस्तों मैं कर एक छोता सावा करे आपके बताने की कोशिच करो मेरे दोस्तों अराक की गलियों में चंद पादरी धरम के रहार के का हुझ मेरें, काल इस महले में ऐसे ही दस बारा आदमी पहले लंबा जुबा लंबी दाड़ी लंबी पगड़ी हो और दस बारा गो आदमी घूमने लगे तो गाउं के लोगों को जमा करना होगा कि लोगों खुद ही जमा हो जाएंगे जोर से बुलिए ना कहां आए हो किसलिए आए हो का के चुप रहो जितने मुहले में मुसल्मान है सब एक चोराहे पे जमा हो जाए सारे मुसल्मान जमा हो गए ऐसे ही स्टेज लगा दिये गए स्टेज के उपर कुर्सी रख दी गई सबसे बुणा मुँ तू तू दू पादरी जो था हिसाही धरम का गुरु गंठान पैट गया कहें मुसल्मानों तुमसे मेरा दीन सुवाल है मेरे सुवाल का जवाब देऊगे तो ठीक है और नहीं दोगे तो मेरे धरम को मेरे मज़भ को मानना होगा का कि स्वाल करो का नहीं वही ने तुम शर्द मौनो का चलो तुमारी शर्द को माल लिया स्वाल करो का तुम लोग खुदा को मानते हो रब को मानते हो का के पादरी जी सुन लीजिए हम लोग अनपन जरूर है गमार जरूर है में गर खुदा पे पुखता यकीन है तो कहा तो बता तेरा खुदा है तो अभी कर क्या रहा है तेरा खुदा है तो देखता किधर है तेरा खुदा है तो खुदा से पहिले क्या था है न और सारे मुसल्मान माता खुजवाने लगे पाजामा उपर खिसकाने लगे कि कहां वोल जोल में फसा दिया अब पादरी दाल ठोका काए मुसल्मानों बताओ कि तेरा खोदा है तेरा आल्ला है तो अभी कर क्या रहा है जो पीछे ते सिल्टी लाइन पकड़ के रास्ता नापने लगे जाने लगे के आगे वाले फस गए मूह लटकाए इतने में मकतब से मदर्सा से इसकूल से एक छोटा सा बच्चा पढ़ किया रहा था और बच्चों की आदत है कि जहां भीड लगी हो खुद वखुद चला जाना और मकतब के मदर्सा के बच्चों की हाला रादे भाईया एक घर का दो बच्चा हो एक कुन भेंट के अंदर जाता हो प्राइवट स्कूल में अद दूसरा मदर्से में तो जो प्राइवट स्कूल में जाता है मा तीन बज़े उड़ती हैं सब्जी बना के टिपन में पहे करेगी इसनों पाउडर पुचारा करके बेटे को हाई टाई पाना करके बस ता तीन केजी के लाद करके रोड पे खड़ी रहेगी बस वाला आता है चड़ा देगी आए बाए दा बच्चा चला गया मदर्सा में पनने वाला बच्चों सूरज निकल ढाता है तब तक सोयोँ रहता है अमा की नजर पड़ी में उठाती एक छ़डी इस्टीक मारी इसे करें कि इंदारिया आरे इमाम साहँ क्या ना गिया पढ़ने अ मरता क्या ने करता बगदादी काइदा उठाया बॉरा में लगता गया इमाम साहँ क्या फ़रा बच्जा इतना है कुछ जगह के काघज को खतम कर देता है ये मदर से के बच्चे की आह रहाए, हस करके मेरे जुगले को मर्टा लिये मेरे दोस्तों, मेरे नोजवानों, और जितना सवार करके आप ने दूसरे बेटे को भेजा है, काश हदी से प्धेंबर पढ़ने बाले को, आप सवार के भेजे होते तो आपकी दुनिया भी सबर ज तो देखा कि दूसरे क्वालिटी के लोग आए कहा आए हो तो पादिरी बड़ाए बच्चा बकर बड़र किया चच्चा चूप है तुम्हारा चच्चा कुछ बोल ये नहीं रहा है अग तुम आगे आगे क्यों बोलता है चुप रहो कहा कि क्या बात है का तुम्हारे के नहीं कि तो हमरे धरम को मानवा हो अब बच्चा देखा ना आओ ना देखा ताओ का हम यूज जबाब देंगे तना च्छोटा सा बच्चा तुम्हारा जबाब देगा हम जबाब देंगे वह बच्चा कोई और बच्चा नहीं था अपने जमाने का एमाम आजम अबुहाल इपाते जो बोल रहे थे के हम जवाब देंगे हम जवाब देंगे का बता तेरा खुदा है तो अभी पर क्या रहा है तेरा खुदा है तो देखता किदर है तेरा खुदा है तो खुदा से पहीले ही आप था अब एमाम आजम बोले जवाब चाहिए का हाँ जवाब चाहिए एमाम आजम बच्पने में बोले एमो तू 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 पादरी चल नीचे उता उतारे का जमीन पे नीचे वैट वैटा दिये और अपने चड़े स्टेज पे आके कुर्सी पे वैट गए का अब स्वाल कर अब प्रश्न कर अब तुम कोश्टन करो अब पूछो कहा के बता तेरा खुदा है तो अभी कर क्या रहा है आप से कोई पूछे अजमत अल्ला पादरी क्या कर रहे है तो गई का हमरी तरफ देख रहे है शाद में जपर पूरी क्या कर रहे है तो ये काम कर रहे हैं आसा मर्यजा परीदी क्या कर रहा है तो ये कर रहा है जिसको देखे हैं ही नहीं तो पता कई से चले को वो कर क्या रहा है अच्छा जाए ऑभने को देखा है है रही देखा है कोई मुर्दा कवरिस्टान से निकन करे चला जाए पान की दूकान पर बनाई देड़ जोड़ा पान पान तो पानवाला गाले ने सारी दुकान छोड़ो पूरी जानी कहां से आगिया मुकम्मल कब्री स्थाता जब आदिमी मुर्धा को नहीं देख सकता तो खोड़ा को देख सकता है हम सब का अकीदा है कि मेरा खुदा जिसमों जिसमा नियास से पाक है बदन से पाक है शरीर से पाक है तमाम आजास से पाक है मेरा खुदा शरीर से पाक है मेरे दोस्तों सिफ अपने धरम में नहीं हिंदू समुदाइक के अंदर रिगवेद का मंदर है उनकी अहां भी मेरे दोस्तों खुदा की कोई मुर्ती नहीं है खुदा का कोई बदन नहीं है एक आवकार सत नाम करता प्रुक नर्भू नर्वीर अकाल मूरत एक आवकार दुन्या का निराकार एक है सत नाम उसी का नाम सचा है करता पुर। वो कादिरे मुतलगे शक्ती शाली है। पामर खुल है। नर्भू वो किसी से नहीं डरता। नर्भी वो सब को डराता है। रब सब को डराता है ना भाई। चंद साल पहले जलजला भेज दिया था। लोग घर छोड़के भाग रहे थे। अचंद महीने करूना तुलमू पे जाबी लगा के भाग रहे थे। भाई भाई से नहीं मिल रहा था। तो खुदा आई से ही डराया करता है। जो कसाउटी साहत रखते हैं उसे क्या नीद आए जो चुनाउटी साहत रखते हैं। तो भाई या कमाई टोपी वाला खाए धोती वाला मेहनत मौलाना लोग चाहे आप नहीं चलिए होता है को बन्हारी किसी और को मिल जाता है। तो मुस्कुरा करकर बोलिए नभी की महब अपने सुछाना लाहैं मुस्कुराना किसी की आप की सुम्नत नहीं है मेरे दोस्त ये तÖ वो किसी से नई ड़ता है अकाल मूर्ती उसकी कोई मूर्थी नहीं इसका कोई फोड़ नहीं है उसका कोई तस्वीर नहीं है उसका कोई शरीड नहीं है अरे वाले रोका खुदा होगा जो तस्वीरों में रहा करता है अपना जो खुदा है वो तस्वूर में रहा करता है वो तस्वूर में रहा करता है बच्चे ने का आई पादरी बता तेरा पूछता है ना कि मेरा खुदा अभी कर क्या रहा है कहां बता, तेरा खुदा है तो अभी कर क्या रहा है कहां बता दे, कहां जल्दी बताओ इमाम आजम कहे के, बता दो कहां बता कहां मेरा खुदा अभी ये कर रहा है कि तु जैसे सालिब को कुर्सी से उतार कर जमीन पे बैठा रहा है और मुझे जैसे पच्चा को समीन से उठा करके कुर्सी पे बैठा रहा है वा तो इसो मंतशा वा तो जिल्ल मंतशा मेरा रब जिसे चाहता है उसे इससे नवाज देता है और मेरा रब जिसे चाहता है उसे जलील कर लेता है तीके ठाक जवाब है का बाबु अभी दो सवाल बाकी है दो सवाल में फंस जाओगे का चल सवाल कर का बता तेरा ख़ुदा है तो अभी देखता की धर जिसके पास आँखो वही न देखेगा भैया आनरका जाने आँख का मज़ए आँख वाले ही जानते हैं कि ये क्या है जिसके पास आँख ही नहीं हो उग कि धर देखे रहा कहा देखे गा मैंने पहरे ही कहा कि मेरा खुदा तमाम आजा से तमाम शरी से पाक है है ना जब आँख ही नहीं तो फिर देखता कि धर है तो सिप अपने धर में खुदा की आँख नहीं है खुदा का बदन नहीं है राम चरीट मानस हिंदुस समुधाय की सबसे मुतवर किताब है बहुत अहम पुस्तक है मेरे दोस्तों जिसके लेकर राम चरीट मानस के जिसके लेकर तुलसी दास ही है और तुलसिदा जी राम चरितमानस के अंदर दोहा लिखते हैं कि बिन पद चलाई सुनाई विदी काना कर बिन करम करई विदी नाना आनन रहित शकल रस्वोगी बिन बाड़ी वक्ता वड़ियोगी तुलसित आज ही कहते हैं बिन पद चलाई सुनाई विदी काना तुम इस्वर के बारे में रब के बारे में नकले कुपर कुपरना वाशद मेरे दोस्तों परवर्देगार के बारे में पूछना चाहते हो उसकी आँख है की नहीं है उसका पैर है की नहीं है उसका हाथ है की नहीं है उसका शरीर है की नहीं है तो सुन लो राम चरित्वानस के अंदर तुलसित आजी निकते हैं बिन पद चलाई सुनाई विदी गाना कर बिन गरम करई विदी नाना आनन रही तो शकल रस्म होगी बिन बारी वक्ता बढ़ी होगी तुलसित आज ही कहते बिन पत चलाई सुने विदी काना जो बेगेर पैर का चला करे वही खुदा हुआ करता है जो बेगेर आख का देखा करे वही रब हुआ करता है जो बेगेर हाथ ता पकड़ा करे वही खुदा हुआ है न मेरे दोस्तों पाद विडियो ने का बच्चा बता ते राख खुदा है तो अभी देखता किधर है अभी ते माम आजम बच्पने में बोले तू लोग बढ़ा लिक्ता देखिए एक पीरे तरीकत रहते रहे रहे शरीयत हजरत हाफिज बकारी जावेद अख्ता साब के विला सज़ादा नशी दाओद नगी दाओद नगर जो हजरत लेटे हैं उनके नबीरा उनके नमासा है और सज़ादा नशी भी है मेरे दोस्तों बहुत बहुत बर शक्सियत है मेरे दोस्तों आप एंसे एक तसाबे फैस हासिल कीजिए और इनकी नुरानी सूरत को देखते रही है मनमोहनी सूरत को देखते रही है मेरे दोस्तों दिल भाग हो जाए है ना बज़र्गों का मुज़र्गों की सूरत देखना भी अबादत है और जी लगा करके बोलिए का क्या बता तेरा खोदा है तो अभी देखता किधर है का बता दे का हाँ का कि तुम लोग आए हो तो कुछ कैंडिल मुंबती चराख लाए हो का हाँ का चराख जलाओ जला दिया गया सबसे बड़ा मूटू तोदू पादरी जो था सबसे सेनियर लेकर के बीच में खड़ा हो गया ए मामे आसम बच्पने में बोली अब बताओ इसकी रोशनी इसकी परकास्ट इसकी लाइट कि इसकी जोद किधर है तो जो पुरब ठाकास्ट इसकी रोशनी हमरी तरफ है तब पच्ची मौलब राइट माथा तोरी खराब है अरे चराख की रोशनी हमारी तरफ है तो उत्तरवाला का ठीक ठाक रहेगा कि दूब घुसा में दिमाग तुरूस कर देंगे हाँ एक रोशनी हमारी तरफ है तब तक कैसे उत्तरवाला कहने लगा चुप रहो एक रोशनी हमारी तरफ है अब हमारी तरफ हमारी तरफ होने लगी तो सबसे बना मोटू तूदू पादरी जो तका है चुप रहो अरे चिराख की रोशनी चारो तरव बालूम होती है इमाम आजम मुष्कुराए और जवाब देते है मेरे रब का नूर हर जर्रे जर्रे में है रब का परकाश हर तिनके तिनके में है रब हर खत्रे कत्रे में है रब हर जर्रे जर्रे में है रब का नूर हर जर्रे में है बस आखरी बात सुनिये मैं अपनी जिमले को समेट के खत्म करूँ मेरे दोस्तों मेरे दोस्तों कहा के बाबु मोटा मोटी हो जोट के बाब है मगर पीसरा में फ़स जाश चुके अग कुछ पादरी माता खुजला करके टोपी इधर उधर करने लगता है कहने लगता है आस तक तो हम लोग दूसरे को टोपी पहना है ये बच्चा हमको टोपी पहना देगा अब इमाम आजवर्ट कहा जाता चल सुवाल कर कहा बता तेरा खुदा है तो खुदा से पहले क्या था बता से पहले जोर से जोर से जोर से पहले कया था इमाम आजम बोले के बता दे क्या था कहां बता तुम लोग पढ़े लिखे हैं कि गिनती पहरा आती है कहां गिनती आती है चल गिनो एक से आगे बढ़ो का एक से पहने है कुछ नहीं है एमाम आख़व मुश्कुराए का मेरा खुदा एक है और इस एक से पहने कुछ नहीं है गुल हुवए लूहект अलाएःःःःःःः अलाएःःःःः दुनिया का रचना करने बाला और रचैता एक है दुनिया का पालन पोशन करने वाला वाहकमुलहागमीन एक है दुनिया चलाने वाला और रबुलालमीन एक है दुनिया की परवरिश करने वाला ओ माली के एक मेरे दोस्तों आपने हर धरम के अंदर देख लिया एक ही खुदा की अबादत की जाती है, एक ही खुदा की पूजा की जाती है, एक ही खुदा के आगे माता टेके जाते हैं मेरे दोस्तों, और एक ही खुदा के लिए अबादत जाइज है मेरे दोस्तों, उसी के आगे सजदा जाइज है मेरे दोस्तों, मेरे दोस्तों, हम भी अ अदीप के तमाचे से اے समारा के पूरी ईसाइक ठर्हा का तो मेरे दोस्तों आखरी पेगाम लेते जाये आज रहा है अज जो Zमाना गुज़र रहा है जो दोर गुजरर रहा है मेरे दोस्तों इसमें हम इतने इन्फरादियत शक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् इसलिए मेरे दोस्तों आदी रोटी खाई के कि अगा君 आदी रोटी जरूर चाई के अनी डूर भी खोई के पर आधी गांई के मेरे को पर इठे को डॉक्टर बाया हूं दोस्तों का ताकते मरूब कर दी जाएगी, मेगर जिसके बेटे के हाथ में कलम का तलवार है, वही वता की सुनहरी बाव मिकता नजर आएगा, वही कामयाबी की मंजिल को छूता नजर आएगा, आप कहिएगा मौलाना अपने बेटे को दीन पढ़ा करके डॉक्तर क्या पढ़ाएंगे, म मेरा बेटा पढ़ करके मोदी जी की तरफ परधान मंतरी थोड़ी हो जाएगा, मेरा बेटा पढ़ली करके एमपी थोड़ी हो जाएगा, मेरा बेटा पढ़ली करके बिधायक थोड़ी हो जाएगा, हम काहे के लिए समय बर्बाद करें, तो मेरे दोस्तों, आपका बेटा म और फिसर जरूर बन सकता है इसलिए मेरे दोस्तों अपने बेटे को इतना परहा दीजिए कि आपका बेटा कौम की जरुषत बन जाए आपका बेटा समाज की जरुषत बन जा ऐक बात आखरी बात उरसे मुकद्दस एक पेगाम जाना चाहिए मैंसे जाने चाहिए मेरे दोस्तों आज से तहया कीजिए कि परदेश जाके कमाना पड़े तो कमाएंगे मजदूरी करनी पड़े तो करेंगे मिटी सर पर लाद करके ढोना आए तो ढोएंगे मगर अपने लाल को जरूर पढ़ाएंगे पहले दीने मुस्तफ़ा शर्यते मुस्तफ़ा सीरते मुस्तफ़ा पढ़ाएंगे पुरान पहाने का नाम दीन नहीं है दीनी तालीम नहीं है उससे आगे निकलिए हराम और हलाल की तमीज पढ़ा दीजिए उसके बाद दॉक्तर बनाएगे engineer बनाएगी, professor बनाएगी मैंने कहाता कि आप डॉक्टर मत बनाएगी आप अपने लाल को डॉक्टर नहीं बनाएगी तो अपने समाच के ill Tenemos कौण करेगा अप अपने बेटे को engineer नहीं बनाएगी तो मसीदोऊ और byदरसों का नक्षा कौण बनाएगी अप अपने बेटे को प्रूफेशर नहीं बनाएंगे तो मेरे लाल को पढ़ायेगा कौॉ अपने बेटे को दुरोगा नहीं बनाएंगे तो ट्रेनिंग देगा कौॉ हर माहाज केरे बेटे को खड़े करने की ज़रुवाट थे आप एक रोटी कम खाईे अगर अपने लाल के हाथ में कलम तुमाईए है ना कलम की कीमत है यही कलम अगर तस्लीमा नस्रीन जैसी आवारा के हाथ में लग जाए तो इसलाम के खलाप लिखना शुरू कर देती है यही कलम अगर सल्मान रुस्ती जैसे के हाथ में लग जाए तो इसलाम के खलाप लग जा ता करके दुश्मनाने इसलाम के मुह मेर, कील और ताला लगाकर के कलम के जर्गे सरके इसलिए मेरे दोस्तों हर महास बेटे को सिक्षित और तालिम्याफ्ता बनाने की जरूरत है अगर किसी को टीवी की बीमारी हो जाए या किंसर हो जाए तर्द में कराह रहा हो और दुश्मन के दुकान में दवा रखी हो तो आदली खरीदेगा कि नहीं है घ्रुर्ते को बलिए ना खरीदेगा ना, अगर जीना है जिन्डगी अराम से गजारनी है तो दुश्मन के दुकान से भी दवा, दवा, दवा लेनी होगी नहीं तो घुट घुट के मरना होगा है मेरे दोस्तों ताज अपने लालों को इतना सिक्षित और तालिम याफ़ता बना दिये कि आपका दुश्मन भी आपके बेटे को दवा की तरह इस्तमाल करे मेरा दुश्मन तो है मेगर समाज की जरुवत है इसका लाज लिखा जाएगा कांदे पे सर्वे लेकर के चला जाएगा तो मेरे दोस्तों अपने लाल को सिक्षित बनाएए अपने लाल को पढ़ाएए और मजहाभी दुन्या और दीनी दोनों तालिम अपने बेटे के सीने में उतारिए ताके हर मेतान में आपका बेटा सुर्खुरू बन करके नज़र आए मेरे साथ पढ़िया अस्तफिरुल्लाह रभी बिन कुले दंबी वातु लएए ला इलाह इल्लाह मुहम्मद रर्रसूल्लाह तुलसी भाजो बजाना साता गोई अरे बिना मुहम्मद पारिना हो तुलसी करवटबाद में बढ़ रहते सब काम भैक उडवासी ना बनो बिना मुहम्मद ना फिर कभी जिन्दगी वफा करी तो आप से मुलाकात की जाएगी सीने दिन में जमाले यार का नासू रहे मर हमें यादे नभी से दर्दें काफूर है नुखते हर फिकर जो मिसले कबर मानूर है ए रजा ये अहमदी नूरी का फैज़े नूर है हो गई मेरी खजल पड़कर कसीदा नूर का अस्सलाम आलेकम और रहमतुलाह वबरका